हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बढ़िया होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं खास करके जो फेसबुक यूज़र होते हैं वो क्या करते हैं, किसी अननोन पर्सन आपको वो फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड कर देता है और आप चाहते हो कि अननोन पर्सन है वो आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड न करें। कुल मिला के बात यह है कि आपका जो add Friend वाला जो ऑप्शन है वो आप hide करना चाहते हो, छुपाना चाहते हो कि आपको कोई फ्रेंड रिक्वेस्ट है वो न सेंड करे अननोन पर्सन, तो क्या करेंगे? और इसी के साथ साथ मैं आपको बताने वाला हूं कि आपकी फेसबुक प्रोफाइल कोई भी चेक करे तो वो आपकी friend लिस्ट में वो सारे के सारे फ्रेंड है वो भी आप hide है वो कर सकते हो, सिर्फ सिंगुलर Friend को छोड़कर। जो आपकी प्रोफाइल चेक कर रहा है और आप हो, उनके दोनों के बीच में जो कॉमन फ्रेंड है वो तो शो होंगे ही, अदर शो नहीं होंगे। कैसे? तो आज के इस वीडियो में हम लोग स्टेप बाय स्टेप बात करने वाले हैं। हाँ, add Friend को आप hide तो कर लोगे, लेकिन ध्यान रहे यदि आपके फ्रेंड और friend लिस्ट के अंदर कोई है, यानी अननोन नहीं है, आपको जानता है, तो वो आपको ऐड है वो कर सकता है। यदि आपकी फ्रेंड और friend लिस्ट के अंदर भी वो नहीं है तो वो आपको add Friend है वो नहीं कर सकता, वो सिर्फ आपको फॉलो कर सकता है। कैसे? तो आज के इस वीडियो में हम लोग यही सब बात करने वाले हैं। हेलो दोस्तों, मैं सत्यपाल शर्मा TECHNICAL DOST INDIA के चैनल में आपका स्वागत करता हूं। तो अब बिना टाइम वेस्ट के हुए वीडियो शुरू करते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं स्टेप बाय स्टेप कि आपको क्या करना है। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं कि किसी भी अननोन पर्सन है वो आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट नहीं भेजे, यानी आपका जो add Friend वाला ऑप्शन है वो hide करना है। कैसे? तो चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पर।
उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको फेसबुक है वो ओपन करनी है। तो मैं फेसबुक है वो सबसे पहले ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे 3 डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, वहाँ पे क्लिक करना है। फिर आपको नीचे ही नीचे जाना है, सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेटिंग है उस पर क्लिक करना है। जैसे ये ओपन हो जाएगी तब आपको नीचे लेना है, आपको प्राइवेसी सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है प्राइवेसी सेटिंग पर। उसके बाद आपको नीचे ही नीचे आना है और नीचे आना है। तब आपको यहाँ पे दिख रहा है who can send your friend request, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, फ्रेंड ऑफ फ्रेंड करना है, एवरीवन नहीं करना है। तो यहाँ पे आप जैसे ही फ्रेंड ऑफ फ्रेंड कर दोगे तो आपकी friend लिस्ट में यदि कोई फ्रेंड ऐड है, उसके अंदर यदि कोई फ्रेंड ऐड होगा तो वो आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज पाएगा, अदरवाइज वो फ्रेंड रिक्वेस्ट है वो आपको सेंड नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे वो फ्रेंड ऑफ फ्रेंड कर दोगे तो अननोन पर्सन है वो आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट है वो नहीं सेंड कर पाएगा।
तो बहुत ही सिंपल है दोस्तों।
तो इस तरीके से आप add Friend वाला ऑप्शन है वो हाइड कर सकते हो। अब बात करते हैं कि आपकी कोई भी प्रोफाइल चेक करे तो उस प्रोफाइल लिस्ट के अंदर उसको आपके all Friend है वो शो न हो, सिर्फ जो कॉमन Friend है वो तो शो होंगे ही, अदरवाइज है वो शो नहीं होंगे। तो आपकी प्रोफाइल के अंदर भी आप Friend को है वो हाइड कर सकते हो। कैसे, तो चलिए देखते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर।
तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आपकी friend लिस्ट में कोई भी आपकी प्रोफाइल चेक करे तो उनको all Friend है वो आपने जिन जिन Friend को ऐड किया है वो शो नहीं करे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले फेसबुक को ओपन करना है। फिर आपको यहाँ पे 3 डॉट दिखाई दे रहे हैं, उन पे क्लिक करना है। फिर आपको सिंपली क्या करना है, सेटिंग एंड प्राइवेसी ओपन करना है। उसके बाद आपको सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद में आपको प्राइवेसी एंड सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, who can see your friend list. तो friend लिस्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप सभी को दिखाना चाहो तो पब्लिक कर दो, Friend को दिखाना चाहो तो Friend कर दो, और अदर किसी Friend को शो करना चाहते हो तो यहाँ पे वैसे भी आप शो भी कर सकते हो और नहीं भी करना चाहो तो भी कर सकते हो, और ओनली मी कर सकते हो, या फिर आप किसी भी एक particular friend only show same friend होते हैं उनको भी आप शो कर सकते हो, या don't show same friend होते हैं उनको भी नहीं कर सकते हो, ओनली मी भी कर सकते हो, यानी सिर्फ आपको ही दिखाई देगा। तो इनमें से आपको जो भी ऑप्शन बेटर लगे तो उसमें से आप कर लेना। तो सामने वाले को आपकी Friend के अंदर जितनी भी friend लिस्ट है वो शो नहीं होगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है, आपको नॉलेज मिल रहा है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
तो दोस्तों इस तरीके से आप दोनों यानी add Friend को भी हाइड कर सकते हो और आपकी जो प्रोफाइल लिस्ट है उसके अंदर भी आप Friend जो आपके Friend है उनको भी छिपा सकते हो, हाइड कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है, आपको नॉलेज मिल रहा है। तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है। और हाँ दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब है वो जरूर करें, क्योंकि इस चैनल पर मिलने वाले आपको टेक्निकल से रिलेटेड ऐसे बहुत सारे वीडियो। तो आज के लिए इतना ही, आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद।